चिड़िया अपनी बेटी के साथ उड़ती हुई जा रही थी। वो उस जंगल में नई आई थी और उसे अपने लिए नया घोंसला बनाना था। सामने बैठी एक कौवी अपनी चोंच के साथ एक घोंसला तोड़ रही थी। चिड़िया जल्दी से उस कौवी के पास जाती है, मगर कौवी अपना काम चालू रखती है। कौवी बहन, आप ये घोंसला क्यों तोड़ रही हैं? तुम्हें कोई ऐतराज है? ये मेरा पुराना घोंसला है, मैंने नया पक्का घर बना लिया है, इसलिए मैं अपने पुराने घोंसले को तोड़ रही हूँ। बहन, अगर बुरा ना माने तो ये घोंसला आप मुझे दे दें। मैं इस जंगल में नहीं आई हूँ, मेरे पास घर नहीं है। हम माँ बेटी इस घोंसले की मरम्मत करके इसी में रह लेंगी। चल चल भाग यहाँ से, मैंने बहुत मुश्किल से ये घोंसला बनाया था और अब मैं किसी को ये घोंसला क्यों दूं? किसी को देने से अच्छा है कि मैं इसे तोड़ ही देती हूँ। ये कहते हुए गोरी कौवी फिर से पुराना घोंसला तोड़ना शुरू कर देती है। चिड़िया और उसकी बेटी भी निराश होकर वहाँ से चली जाती हैं। चिड़िया पहाड़ों के पास पहुंच जाती है। वहाँ काफी सारी सूखी लकड़ियाँ भी थीं। मम्मा, कोई हमारी मदद नहीं करेगा, हमें अपने लिए खुद से घर बनाना होगा। हाँ गुड़िया बेटी, हम अभी घर बनाने का काम शुरू करती हैं। आप छत पर डालने के लिए सूखा घास लाओ और मैं लकड़ियाँ लाती हूँ। वो माँ बेटी अपना काम शुरू करती हैं। चिड़िया बड़ी लकड़ियाँ जोड़कर घर की छत को मजबूत करती है और गुड़िया अपनी छोटी सी चोंच से सूखा हुआ घास जमा करती है। वो माँ बेटी सारा दिन काम करती हैं। ऐसे ही दिन गुजरते गए और फिर कुछ दिनों के बाद कौवी का बेटा जग्गू अपनी माँ से कहता है,
मम्मा मम्मा, मुझे स्कूल से छुट्टियां हो गई हैं, चले ना नानों के पास जाते हैं।
रुको रुको जग्गू, पहले मैं मिठाई ले लूं, खाली हाथ तो नहीं जाएंगे तुम्हारी नानों के पास। फिर जग्गू की मम्मा मिठाई लेने चली जाती है। गोरी कौवी कबूतर चाचा की दुकान से मिठाई लेती है। मोटे कबूतर, अच्छी वाली मिठाई देना, मैं अपनी माँ के पास ये मिठाई लेकर जाऊंगी।
मेरी मिठाई दूर दूर तक खाई जाती है।
गोरी कौवी मिठाई लेकर वहाँ से चली जाती है। शाम होने से पहले पहले गोरी कौवी अपने बेटे जग्गू के साथ अपने घर से निकलती है।
मम्मा मम्मा, मैं जीत गया, मैं आपसे तेज उड़ रहा हूँ। आहिस्ता उड़ो जग्गू बेटा, हवा चल रही है।
जग्गू की माँ ने इतना कहा ही था कि हवा और भी तेज हो जाती है और साथ बारिश भी शुरू हो जाती है। कवि और उसका बेटा जग्गू तेज बारिश में फंस जाते हैं। वो दोनों बारिश से बचने के लिए एक पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं।
मम्मा, मुझे बहुत ठंड लग रही है, मम्मा कुछ करें। मैंने आपसे कहा भी था कि कल चले जाएंगे, मगर तुमने मेरी एक ना मानी। मम्मा मम्मा, वो देखें, सामने किसी का घर है, चले हम वहाँ चले जाते हैं। हाँ जग्गू, वो घर तो किसी ने नया नया ही बनाया है।
फिर वो माँ बेटा पहाड़ों के पास उस घर की तरफ जाते हैं। कवि घर के दरवाजे पर दस्तक देती है।
मम्मा, क्या ये पक्षी हमें अपने घर में रख लेगा? देखते हैं जग्गू बेटा, मैंने तो कभी किसी के साथ नेकी नहीं की, न जाने आज हमारे साथ क्या होगा।
गोरी फिर से दस्तक देती है। चिड़िया घर से बाहर आती है। चिड़िया को देखते ही गोरी कौवी पहचान लेती है।
चिड़िया, तुम वही हो जो मेरे पास पुराना घोंसला लेने आई थी?
हाँ कवि, मैं वही चिड़िया हूँ। जब आपने मुझे अपना पुराना घोंसला नहीं दिया तो फिर मैंने अपनी बेटी के साथ मिलकर ये नया घर बना लिया। आप ऐसी बारिश में यहाँ क्या कर रही हैं?
चिड़िया, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, प्लीज मुझे और मेरे बेटे को अपने घर में पनाह देकर बारिश और ठंड से बचा लो। आंटी, हम मेरी नानों के पास जा रहे थे कि बारिश शुरू हो गई।
फिर चिड़िया कवि और उसके बेटे को अपने घर में पनाह दे देती है। आंटी, किसी को भी कमजोर और छोटा ना समझें, क्योंकि किसी भी समय हमें किसी की जरूरत पड़ सकती है। फिर चिड़िया गोरी को गरम-गरम पकौड़े खाने को देती है। गुड़िया और जग्गू खेलने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि मुश्किल समय में हमेशा एक दूसरे का साथ दें। कौवा और कौवी हर काम में दो नंबरी करते थे। अब उन्होंने एक नया काम शुरू कर लिया था। गोरी कौवी पक्षियों के बच्चों को घर में ट्यूशन पढ़ाया करती थी। आज चिड़िया भी अपनी बेटी को गोरी के पास ट्यूशन पढ़ने के लिए छोड़ने आई थी।
गोरी बहन, अब गुड़िया के एग्ज़ाम्स आने वाले हैं। मैंने सोचा कि कुछ दिन आपसे पढ़ लेगी तो एग्ज़ाम्स में अच्छे नंबर्स आ जाएंगे। हाँ हाँ, मैं तो ऐसे पढ़ाती हूँ कि सारे पक्षी ही पहली पोजीशन लेंगे। फिर चिड़िया अपनी बेटी को गोरी के पास छोड़कर चली जाती है। मगर जैसे ही गुड़िया अपनी नई टीचर गोरी कौवी के घर के अंदर जाती है, वहाँ तो सब पक्षी पढ़ने की बजाय खेल रहे थे। किसी के पास चाबी वाली रेलगाड़ी थी तो किसी के पास हवाई जहाज। टीचर टीचर, ये यहाँ तो सब छोटे पक्षी खेल रहे हैं। हाँ गुड़िया, मुझे अच्छा नहीं लगता कि छोटे बच्चों पर माँ बाप ज़्यादा बोझ डालें। अभी तो सबके खेलने के दिन हैं, आप भी खेलें या फिर टेलीविज़न लगाकर कार्टून देख लो। फिर गोरी कौवी टीवी पर गुड़िया को कार्टून लगा देती है। कालू कौवा जो बाहर गया हुआ था वो गोरी के लिए समोसे लेकर आता है। कालू, आज जिंदगी में पहली बार मैं इतने समोसे एक साथ खाऊंगी।
गोरी, अगर हमारा ट्यूशन सेंटर ऐसे ही चलता रहा तो हम बहुत जल्द और भी अमीर बन जाएंगे।
फिर गोरी समोसे खा लेती है और बच्चों की छुट्टी का टाइम हो जाता है। हाँ तो बच्चों, खेलने में मजा आया? Yes madam.
Yes madam, yes madam. Madam, आप बहुत अच्छी हैं। हमारे मम्मा पापा हमें आपके पास पढ़ने के लिए भेजते हैं और आप हमें पढ़ने की बजाय खेलने देती हैं।
तो अब कोई भी छोटा पक्षी घर जाकर ना बताए कि मैं तुम्हें पढ़ाने की बजाय खेलने देती हूँ। और हाँ कीकी, कल अपनी फीस भी लेते आना। और गुड़िया, तुम नहीं आई हो, क्या तुम्हें यहाँ आकर अच्छा लगा? बहुत मजा आया गोरी टीचर, मुझे तो घर में खेलने का मौका ही नहीं मिलता, यहाँ तो खेल ही खेल है। ऐसे सब छोटे पक्षी पढ़ने की बजाय खेल कूद कर अपने अपने घरों को चले जाते हैं। गुड़िया बेटी, क्या पढ़ाया आज गोरी टीचर ने आपको? मम्मा मम्मा, आज गोरी टीचर ने हमें घोंसला बनाने का काम सिखाया है और ये भी पढ़ाया है कि बारिश में कैसे उड़ा जाता है। अब मेरी बेटी एग्जाम्स में पहली पोजीशन लेगी। ये सुनकर गुड़िया थोड़ा डर जाती है। ऐसे ही दिन गुजरते गए और गोरी कौवी सारे पक्षियों से ट्यूशन पढ़ाने के पैसे ले लेकर ढेर सारे पैसे जमा कर लेती है। वो दोनों पति पत्नी बहुत खुश थे।
गोरी, अभी तक किसी भी पक्षी को पता नहीं चला कि उनके बच्चे यहाँ आकर पढ़ने की बजाय खेल कर चले जाते हैं।
बच्चे घर जाकर बताएँगे तो ही पता चलेगा। गोरी और कालू बैठे गप्पे लगा रहे थे, जबकि सारे छोटे पक्षी पढ़ने की बजाय टीवी पर कार्टून देख रहे थे।
गुड़िया गुड़िया, मुझे टूनी कौवा की नई नई कहानियाँ बहुत अच्छी लगती हैं।
हाँ कीकी, टूनी कौवा पर हर रोज नई कहानी आती है। मुझे ये कहानियाँ बहुत पसंद हैं। चलो बच्चों, छुट्टी का समय हो गया है। कल अपनी अपनी फीस लेकर आना। कैसा रहा आज का दिन? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा गोरी टीचर। तो बच्चों, पढ़ना अच्छा है या खेलना? खेलना।
खेलना खेलना मैडम। कीकी, गोरी टीचर पढ़ाती भी हैं या फीस ही मांगती रहती है? पापा, गोरी टीचर बहुत अच्छी हैं, वो हमें बहुत मेहनत से पढ़ाती हैं।
कीकी भी अपने पापा से ऐसे झूठ बोलता है। फिर दिन गुजरते गए और छोटे पक्षियों के एग्जाम शुरू हो जाते हैं। लाल तोता जब बच्चों के पेपर चेक करता है तो वो सारे बच्चे एग्जाम्स में फेल हो जाते हैं।
चीलू बेटे, कौन सी पोजीशन आई है तुम्हारी? मम्मा मम्मा, मैं फेल हो गया।
मम्मा मम्मा, मैं फेल हो गई।
पापा सॉरी, मैं फेल हो गया।
ऐसे सब पक्षी अपने अपने मम्मा पापा को सच बता देते हैं कि गोरी टीचर तो उन्हें पढ़ाने की बजाय मुफ्त में ट्यूशन के पैसे लेती थी और वो सारा दिन कार्टून देखकर घर लौट आते थे। कौवा और कौवी घर में बहुत खुश खुश बैठे हुए थे कि उनके घर के दरवाजे पर दस्तक होती है।
गोरी, मैं जाता हूँ, लगता है कोई बच्चा एग्जाम्स में फर्स्ट आया होगा।
और उसके मम्मा पापा हमारे लिए मिठाई लेकर आए होंगे।
नहीं, मिठाई लेने मैं जाऊंगी।
तो फिर हम दोनों ही जाते हैं। चचा चील दी, क्या हुआ? क्या आप हमारे लिए मिठाई लेकर आई हैं?
क्या चीलू ने कोई पोजीशन ली है? मुझे चीलू ने सब बता दिया है। मैं अभी तुम दोनों को देसी घी की मिठाई खिलाती हूँ। ऐसा कहते हुए चील दोनों कौवों की खूब पिटाई करती है और उन्हें उनके किए की सजा मिलती है।
कालू, ये मशवरा तुम्हारा ही था ना? हाँ गोरी, अब हम कभी भी ट्यूशन नहीं पढ़ाएंगे।